दोस्तों, आपको अगर नेटवर्क नोट रजिस्टर्ड वाली प्रॉब्लम आ रही है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिएगा एंड उसके बाद आपकी प्रॉब्लम हो जाएगी सॉल्व। सो, ये वाला जो डिवाइस है वो है Samsung Galaxy J seven prime and अगर आप दूसरा डिवाइस भी यूज़ करते हैं तो भी आप इस स्टेप्स को फॉलो कर सकते हो, सभी के लिए सेम स्टेप्स रहेगी। तो देखिए, जब भी आप कोई सा नंबर डायल करते हैं तो यहाँ पर आपको एक पॉपअप शो होता है जिस पे लिखा होता है नॉट रजिस्टर्ड ऑन नेटवर्क। आप केवल इमरजेंसी कॉल ही कर सकते हो इस सिचुएशन में। सो, ये प्रॉब्लम तब आती है जब आपका जिस सिम का नेटवर्क, जिस सिम, जो सिम आप यूज़ कर रहे हो उसका नेटवर्क रजिस्टर्ड ना हो या फिर आपका नेटवर्क चला गया हो। तो ये प्रॉब्लम सिंपल है, इसको सॉल्व हो जाएगी, इतने ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। आपको क्या करना है, सेटिंग्स में जाना है और कनेक्शंस में जाना है। यहाँ पर आपको मोबाइल नेटवर्क्स का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए आपको नेटवर्क ऑपरेटर्स का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए, अगर आपके एरिया में सिम कार्ड का नेटवर्क अवेलेबल है, जिस सिम कार्ड का आप यूज़ कर रहे हो, तो डेफिनेटली रजिस्टर्ड हो जाएगा। तो पहले आपको यहाँ पर नेटवर्क ऑपरेटर्स पे क्लिक करना है और सिलेक्ट ऑटोमेटिकली पर ही क्लिक करना है। यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो जो भी सिचुएबल नेटवर्क रहेगा या फिर जो भी फास्ट नेटवर्क रहेगा उससे आपका डिवाइस ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा। देखिए रजिस्टर्ड ऑन नेटवर्क आ गया है एंड यहाँ पर आइडिया भी शो हो रहा है, आइडिया की सिम यूज़ हो रही है, ठीक है। एंड अगर फिर से अगर आप जियो की सिम यूज़ कर रहे हो या फिर किसी अदर ऑपरेटर की, सेम स्टेप फॉलो करना है, वैसे तो हो जाएगा, लेकिन जियो की सिम में ये रहता है कि अगर आपकी यहाँ पर सिम कार्ड है, अगर आपका यहाँ पर देखिए बैक जाना है, कनेक्शंस में आना है, यहाँ पर आपको सिम कार्ड मैनेजर पे आना है। यहाँ पर आपको देखिए सिम, यहाँ पर आपको नेटवर्क मोड का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे अगर आपका टू जी ओनली सिलेक्ट है तो मैक्सिमम जियो की सिम में प्रॉब्लम आती है कि अगर आपका नेटवर्क मोड टू जी पर सिलेक्ट है तो जो भी फ़ोन फोर जी सपोर्ट नहीं करते हैं, मतलब कि किसी किसी फ़ोन में ऐसा रहता है कि एक स्लॉट ही फोर जी सपोर्ट करेगा, तो दूसरी सिम का ऑटोमेटिकली टू जी या थ्री जी हो जाता है। तो अगर जियो की सिम में टू जी सिलेक्ट है तो भी आपका नेटवर्क में प्रॉब्लम आएगी। तो चलिए अब हम देख लेते हैं। बाकी बेसिकली आप वो वाली स्टेप्स फॉलो कर सकते हो जो पहले बताया है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या फिर नहीं। तो यहाँ पर मैंने one two three four five six लिख दिया। अब इसको मैं डायल करता हूँ। तो यहाँ पर देखिए कॉल लग गया है,
जाँच कर लें।
ये देखिए।
फोर सिक्स फोर से करें लाइव चैट।
अट्ठाईस दिन में होने वाली हर।
सो, ऐसे आप सिंपली नेटवर्क सिलेक्ट करके अपने फ़ोन का नेटवर्क नॉट रजिस्टर्ड वाली प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको और कोई सी प्रॉब्लम आ रही है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। एंड अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको फ्यूचर की वीडियोस मिल मिल जाए। Thank you for watching.